नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का मेरे नई व्लोग में तो आज के वीडियो की सुरुवात कर रही हूँ इन प्यारे प्यारे नजारों के साथ चारों और से देखिए पहाड है और रात को बारिश हुई है तो इसलिए मौसम बहुत ही स्वाना है पूजा उठके अभी भी बाहर घूम रही है और देख रही है बाहर के नजारे आज का नास्ता जो है कुछ इस्पेसल होने वाला है क्योंकि आज हमें तो बनाना नहीं है तो आज ओडर आया था दही जलेवी का तो दही जलेवी और समों से यहां पर गर्मा गर्म आने वाले हैं और वेदू कर रहा है हम मौसी के साथ खूब सारी मस्ती खुले आसमान के निके जादे विधे खूब देने मेरी को बहुत अच्छा लागा सीडियसली। अज आप अच्छा लागा सीडियसली। तुर तुरा उसके हाफ में रखते हैं आपा हाँ ऐसे ही बढ़िया लगती है वस दादी कच्छो भल्चु बोला नहीं सब्सक्राइब जलेबले पकड़ सब्सक्राइब फोटो काएगे ले आगे फोटो आगे जाइब दादी के पास क्या है वेदू नानी के पास क्या है वेदू वेदू यह देखो यह यह जिए नीचे मत बिठाव से धूल अगर होरी चमाम नहां रखा उसने भी यह है करने के बाद हम लोग शाम को निकले घूमने के लिए और घूमने जा रहे हैं आज बच्चे रामगंगा रिवर में और वहां पर करेंगे थोड़ी सी स्वीमिंग तो चलिए चलते हैं दिखाते हैं आपको तो मैं और इजा और वेदू हम तीनों तो रहे उपर होटल पर बैठे वे और वहां दूर देखिए आपको दिख रहा होगा बच्चे कर रहे हैं स्वीमिंग दिखा आपको दिखा आपको जब जूम करूंगे अच्छे से तो दिखा रहे हैं और यह महराज जो नहीं नहाने वाले थे उलास में गए और नहीं हम लोग उतर गए हैं पुरे कपड़े अपड़े सब पहन दिया हैं सूखे कपड़े उसके बंडी खोली और सिदा अच्छा और नहाने के बाद इन लोगों को पीनी है चाई और नदी के अंदर ये पीरे से गर्मा अठाड़े रहे हैं वो लिमका मेरे रहे हाथ देखो हाथ देखो हाथ देखो कैसे हो गए आज का स्नेक्स तो बच्चों ने ऐसे ही इहीं पर कर लिया किसी ने खाई मैगी और किसी ने खाई छोले और किसी ने पी चाय तो किसी ने पिया ठंडा उसके बाद हम लोग होटल गए और थोड़ी देर किया आराम और फिर शाम को बना था पर लजीज खाना जो की अभय ने बनाया था आज के शेफ थे अभय तो आज अभय ने इतना टेस्टी खाना सब को खिलाए ये खाना खाने के बाद सब जो है उनलिया चाटते रह गए तो आज का व्लोग करते हूं ही समा आप मिलती हूं आपसे अपने अगले व्लोग में अपता के लिया गओबाई